देखते हैं ज़रा क्या लिखा है इन्होंने। A good website is a responsive website. अब ये रिस्पॉन्सिव ना, ये वो वाले रिस्पॉन्सिव की बात नहीं हो रही है कि स्क्रीन छोटी बड़ी होगी तो अपने आप को एडजस्ट करेगा, ठीक है, ये वो वाले की बात नहीं हो रही। The user does something, click a button, move a mouse और press a key and something happens. कि ये रिस्पॉन्सिव ना उस सेंस में बात हो रहा है कि वेबसाइट क्या करेगी, रिस्पॉन्स करेगी, कि बंदा कोई बटन क्लिक करेगा, कोई माउस दबाएगा कुछ, तो उसके रिस्पॉन्स में कुछ होगा। तो ये उस सेंस में ये रिस्पॉन्सिव बात कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, सम टाइम वो गूगल क्रोम पे भी लिखा हुआ भी आ जाता है कि your website is unresponsive, वो स्टक हो जाती है, वो स्नैप करके पता नहीं लिख देता है। तो सम टाइम वेबसाइट अनरिस्पॉन्सिव हो जाती है, वो प्रोसेसर का लोड बढ़ने की वजह से, बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। तो आप कहते हैं यार ये बटन पे क्लिक कर रहा हूँ, कुछ हो रहा ही नहीं है, सही है। सम टाइम इस तरह का प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ता है। वेल, तो ये उस सेंस में रिस्पॉन्सिव कह रहा है। The user click a button, एक बटन है स्क्रीन के ऊपर, उस पर लिखा हुआ है आवर गारंटी, और बंदा उस पर क्लिक करता है, तो ये कहता है an alert display spelling out the guarantee. अब वो कुछ अलर्ट बॉक्स खुलता है, उसमें गारंटी की कोई डिटेल खुल जाती है, समथिंग लाइक that, कि जी कुछ क्लिक, जैसे मिसाल के तौर पे आप चार बटन बने हुए ऊपर, होम, गैलरी, अबाउट, आप अबाउट पे क्लिक करते हैं तो आपका पेज मूव करके अबाउट पे चला जाता है। तो ये उस वाले की बात कर रहे हैं। अब इसने थोड़ी सी आ, लंबी इस पे कहानी की है, लेकिन
अस्सलाम
जी जी आपकी शक्ल याद है मुझे।
भाई का एडमिशन लिया था मैंने।
अच्छा अच्छा, तो बस मैं टाइम देता आपको, लेकिन class हो रही है अभी। अच्छा हाँ, उधर भी कर दूँ इसको। मैं यार ये सोच रहा हूँ कि मैं कहाँ से बात शुरू करूँ तो ज़्यादा सही रहेगा। खैर स्क्रीन पे देखने वाली अभी चीज़ कुछ है नहीं ऐसी ख़ास। मैं ये सोच रहा हूँ कि पहले ये बुक में जो लिखी हुई बात है क्या वो हम पहले डिस्कस कर लें, या पहले हम ये डिस्कस कर लें कि इवेंट होता क्या है इन द फर्स्ट प्लेस। तो मेरा ये ख्याल है कि इवेंट को हम पहले डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि बुक में जो बात लिखी हुई है वो उसके बाद की बात है, ठीक है। अच्छा, बुक में वैसे तो ये बुक बेसिक है, लेकिन कुछ चीज़ें जैसे इवेंट का जो चैप्टर है, Event in the first place है क्या चीज़, वो इसमें डिस्कस नहीं किया इसने। इसने डायरेक्ट उसका programming पर्सपेक्टिव उठा के रखा है सामने कि जी इवेंट पे ना ये क्लिक होता है, ऑन क्लिक जो हम करते हुए आए हैं, ऑन क्लिक पे जो हम फंक्शन रन करते हैं, तो वो कह रहा है कि जी ये इवेंट है। लेकिन इस बुक में जो बात हुई हुई है ना, उससे पहले की बात, उसके, उससे, उससे भी ज़्यादा बेसिक, उससे भी ज़्यादा बुनियादी बात यह है कि event in the first place होती क्या चीज़ है, व्हाट इज़ एन इवेंट। तो पहले हम रियल लाइफ में समझते हैं, फिर हम कंप्यूटर में समझते हैं। रियल लाइफ में कोई भी इवेंट होता है, जैसे इलेक्शन है, इलेक्शन एक इवेंट होता है, ठीक है, किसी की शादी होती है वो एक इवेंट होता है, या कि कोई हादसा होता है, that is also an event. तो इवेंट अकर होता है हमेशा, सही है। अ, अ, मिसाल के तौर पे कोई इवेंट हो सकता है जी कि ईद का इवेंट अभी अभी गुजरा है, तो जी ईद का एक इवेंट था, इवेंट ऑलवेज अकर्स, ठीक है। अ, तो आप इसको इस तरह से समझें कि एक तो ये ईद वाला इवेंट, ये तो हम सब लोग जानते हैं, लेकिन अगर मैं एक ग्लास को छोड़ता हूँ यहाँ से, वो नीचे गिरेगा, वो टूट जाएगा, ठीक है, तो ग्लास का टूटना भी एक इवेंट है। अच्छा, in the event of breaking a glass कोई हो सकता है इंजर्ड भी हो जाए साथ साथ, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें एक दूसरे इवेंट से कनेक्टेड होती हैं, ठीक है। मिसाल के तौर पे कोई इवेंट अकर होता है, जैसे कि कोई हादसा होता है, कोई एक्सीडेंट होता है, तो उस हादसे के नतीजे में आ, किसी गाड़ी में आग लग सकती है, ठीक है। तो एज अ तो हमने ये क्या सीखा कि जब भी कोई इवेंट होता है तो उसके साथ कनेक्टेड बहुत सारी चीज़ों को वो इवेंट मिलता है। मिसाल के तौर पे अगर बाहर कहीं पे पटाखा फटेगा तो हमें वो इवेंट रिसीव होगा, हमारे कानों में रिसीव होगा, हम वो बात, हाँ, हम वो बात सुनेंगे, हम हम ये कंफर्म करेंगे यहाँ बैठ के कि यार बाहर ना कोई ज़ोर का धमाका हुआ है, पटाखा फटा है या गोली चली है, ठीक है। तो हम उस चीज़ को कंफर्म करेंगे, तो वो इवेंट हम रिसीव करते हैं समहाउ, और सराउंडिंग के जो लोग हैं वो उन सब तक उस इवेंट की आवाज़ पहुँचती है। अच्छा, इसी तरीके से कंप्यूटर में भी हम आ, पिछले दिनों एक मैंने विकीपीडिया का पेज खोला था जो javascript से मुताल्लिक, उसमें लिखा हुआ था कि जी ये javascript जो है मल्टी पैराडियम programming लैंग्वेज है, ठीक है। अब मल्टी पैराडियम में ना दो तीन उसमें पैराडियम का जिक्र था कि जी एक तो फंक्शनल पैराडियम को वो सपोर्ट करती है javascript, एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड को सपोर्ट करती है, एक करती है Event Driven programming लैंग्वेज भी है ये, ठीक है, Event Driven programming को भी ये सपोर्ट करती है। अच्छा, तो ये जो पैराडियम्स है ना, ये पैराडियम जो है कोड को लिखने का एक अंदाज होता है कि आप कोड को कैसे लिख रहे हैं, ठीक है। कोड में आप मिसाल के तौर पे जैसे घर घर बनाने की अगर हम बात करें तो घर बनाने के जो डिफरेंट पैराडियम्स होते हैं, कुछ घर होते हैं एंटायरली लकड़ी के तैयार होते हैं वो, जैसे यूएस वगैरह में वहाँ पे लकड़ी क्योंकि बहुत तादाद में होती है, जंगलात वहाँ पे शायद ज़्यादा हैं, तो वहाँ पे समहाउ वहाँ पे रिवाज है कि वो लकड़ी का स्ट्रक्चर बनाते हैं पूरा, पहले ज़मीन से ऊंचा करके उसको एक प्लेटफॉर्म तैयार करते हैं, और उसके बाद वो सारा फिर वुडन स्ट्रक्चर होता है। क्या इवन कनाडा में भी दीवारें वहाँ पे क्योंकि लकड़ी की होती हैं तो इतनी पतली होती है कि अगर एक रूम में कोई बात करो तो दूसरे रूम में आवाज़ जाती है। ये आप होटल्स वगैरह में भी इवन अगर कभी जाना हो तो वहाँ पे एक रूम में अगर आप बात करेंगे तो दूसरे रूम में आवाज़ जाती है, क्योंकि दीवारें इतनी पतली हैं, ठीक है। तो एक पैराडियम है लकड़ी से भी घर तैयार होते हैं। हमारे यहाँ रिवाज है कॉन्क्रीट से तैयार करने का, ये ब्लॉक से, कॉन्क्रीट से, यानी सीमेंट जिसको कहते हैं हम, उससे तैयार करते हैं। कुछ जगहों पे जो है वो स्टील से तैयार होती हैं बिल्डिंग, जैसे यूएसए वगैरह में जो हाई रेज बिल्डिंग होती है, जैसे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर था एक एग्जांपल, और भी बड़ी बिल्डिंग्स जो होती हैं जैसे आपका बुर्ज खलीफा है, ये ये स्टील का स्ट्रक्चर होता है। तो डिफरेंट पैराडियम है कि how you are creating a house या how you are creating a structure, तो ये डिफरेंट पैराडियम्स हैं। अब मिसाल के तौर पे जो घर कॉन्क्रीट से बनता है उसको बनाने का एक अपना अंदाज है, उसको बनाने के अपने कारीगर होते हैं और उसके अपने रूल्स एंड रेगुलेशंस होती हैं कि जी अब कंक्रीट का स्ट्रक्चर है तो जी कितने फ्लोर बनेंगे, उस पर कितना वेट आएगा, हवा की डायरेक्शन वगैरह सब चीज़ों को देख के उसको डिज़ाइन किया जाता है कि जी ये कोलैप्स ना करे और ये मतलब सस्टेन करे अगले सौ सालों के लिए। आमतौर पे बिल्डिंग को बनाया जाता है तो अगले सौ साल तक वो सस्टेन करे। अगर जाप-, जापान वगैरह टाइप की जगह पे बन रहा है तो वहाँ पे ज़लज़ले ज़्यादा आते हैं, तो वहाँ पे ऐसा स्ट्रक्चर बनाएंगे कि जी वो ज़लज़ले वगैरह में भी सस्टेन कर जाए, उसके अपने रूल रेगुलेशन हैं। तो इसी तरीके से अगर स्टील का स्ट्रक्चर है तो उसके अपने रूल रेगुलेशंस हैं जी कि जी कैसे स्टील को क्या तारों से लटका के बनेगा या कैसे बनेगा, तो डिपेंडिंग ऑन के कहाँ बन रही है क्या बन रही है, उसके एक अपने अपने अंदाज होते हैं, ठीक है। तो programming के अंदर भी आप प्रोग्राम जो बना रहे होते हैं, ए, घर तो एक ही है ना, बंदों ने रहना है, भले लकड़ी से बना लो, स्टील से बना लो, कंक्रीट से बना लो, बंदों ने रहना है। तो प्रोग्राम भी जो आप बना रहे हैं, दैट एक सॉफ्टवेयर आप बना रहे हैं, एक सोशल मीडिया का, की ऐप बना रहे हैं, या कोई इन्वेंट्री की ऐप बना रहे हैं, या कोई गेम आप बना रहे हैं लूडो के जैसा। बाय द वे आपके दोस्त ने लूडो का एक गेम बनाया, बड़ा अच्छा है, नाम क्या तुम्हारा? मुजम्मिल ने। तो ग्रुप में इन्होंने शेयर भी किया था, आप सब लोगों ने होपफुली देखा होगा। तो ये हाँ अहद ने भी बनाया। ज़रा दोनों यार इधर आओ, ज़रा अपनी शक्ल तो दिखाओ, वैसे ही अपनी सीट पे ही खड़े होकर ज़रा शक्ल दिखा दो। क्लैपिंग हो जाए यार इन दोनों के लिए। इनकी गिटहब की रिपॉजिटरी पे आपने जाना है और इन्होंने जो लूडो वाली ऐप बनाई है ना, उसका कोड आपने स्टडी करना है कि जी इन्होंने कैसे बनाया है। और आप लोग भी कोशिश करें यार, कुछ खुद से सोचें। मैंने नहीं कोई इनको टास्क दिया था, इन्होंने खुद से सोच के बनाया था, ठीक है। तो आप सब लोगों से भी मेरी रिक्वेस्ट है कि अभी तक हम जो कुछ सीख गए ना, उसको यूज़ करते हुए कुछ ना कुछ बनाने की कोशिश किया करें आप। वेल, तो हम कोई भी किस्म का सॉफ्टवेयर बना रहे होते हैं अगर किसी भी programming लैंग्वेज में, अभी javascript की भी बात नहीं हो रही, इन जनरल हर programming लैंग्वेज की बात हो रही है, तो उसको बनाने की एक अप्रोच होती है कि जी हम इसको कैसे बनाएं। तो उसको बनाने की नंबर एक जो अप्रोच है, जो सबसे पुरानी और सबसे ज़्यादा आ, शायद सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली अप्रोच है सो फार, वो है फंक्शनल programming। अब फंक्शनल programming में क्या होता है, अच्छा हमने बाय द वे अभी तक जो पढ़ी है वो फंक्शनल programming पढ़ी है हमने, ठीक है, कि जी हर चीज़ एक फंक्शन होता है। और मिसाल के तौर पे अगर कैलकुलेटर है, कैलकुलेटर के पचास बटन वाला कैलकुलेटर है, तो हर बटन की क्लिक पे पीछे एक फंक्शन होता है कि जी ये बटन दबेगा तो ये फंक्शन चलेगा और फंक्शन चल के कुछ करेगा, ठीक है। तो फंक्शनल programming जो है वो एक पैराडियम है। आ, अच्छा, उसके अलावा एक है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड पैराडियम जो हमने अभी तक डिस्कस नहीं किया। उसमें क्लासेस वगैरह बनाते हैं और अप्रोच ये करते हैं। javascript के अंदर जो है ना object oriented programming is less known. Object oriented ज़बरदस्ती डालने की कोशिश की जा रही है अभी भी javascript में, लेकिन कम्युनिटी जो है वो थोड़ा सा अभी आ, उसको अभी तक ना समझ नहीं आई है ये, क्योंकि javascript की जो कम्युनिटी है वो फंक्शनल programming को फॉलो करते हुए आ रही है। अच्छा, फिर एक वो इम्पेरेटिव भी उसमें आपको लिखा हुआ मिलेगा। अब वो इम्पेरेटिव क्या होता है कि जी वो हर लाइन के आखिर में सेमी कॉलन लगेगा, स्टेटमेंट अलग अलग होगी, हर स्टेटमेंट कुछ रिटर्न करेगी। तो वो उसको प्लीज़ स्टडी कीजिएगा आप लोग जाके ना कि जी वो पैराडियम्स क्या होते हैं, और इम्पेरेटिव programming को तो ज़रूर पढ़िएगा। ये इम्पेरेटिव programming सी लैंग्वेज में इंट्रोड्यूस करवाई गई थी, उससे पहले स्टेटमेंट लिखने का ऐसे नहीं होता था कि जी एक लाइन एक स्टेटमेंट, थोड़ा सा डिफरेंट होता था, ठीक है। कौन सा होता था, एक क्यूरियोसिटी आपको दे रहा हूँ मैं ये। अच्छा, इसी तरीके से उसमें एक पैराडियम है Event Driven programming। अब Event Driven programming जो होता है ना, उसमें क्या होता है कि इवेंट के ऊपर सारे काम होते हैं, ठीक है। अच्छा, इवेंट की अब बात समझ आई कि जी कहानी कहाँ से चल रही है, तो इवेंट से उसमें सारे काम होते हैं, इवेंट ड्रिवन। अच्छा, Event Driven का मतलब क्या है कि चीज़ों को जो ड्राइव करता है ना, वो इवेंट चीज़ों को ड्राइव करता है। एक इवेंट अकर होता है, उससे उसके रिस्पॉन्स में कुछ काम होता है और उससे पूरा का पूरा सॉफ्टवेयर का फ्लो चलता है, सॉफ्टवेयर पूरा उस तरह से काम कर रहा होता है, ठीक है। अच्छा, अब इवेंट क्या चीज़ है कंप्यूटर के पर्सपेक्टिव में? हमने रियल लाइफ में तो देखा जी कोई भी हर चीज़ इवेंट है, कुछ भी हो रहा है दैट इज़ एन इवेंट, और उसको हम सुनते हैं, हम तक वो इवेंट दिखता है हमें, या हम सुनते हैं उस इवेंट को, कंफर्म करते हैं, हमें वो इवेंट पता चलता है कि हो रहा है। तो ये तो रियल लाइफ में हो गया। कंप्यूटर के अंदर भी ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर, कंप्यूटर तो एक्चुअली खुद कुछ नहीं है, उसमें एक सॉफ्टवेयर चल रहा होता है, that is an operating system, यानी कि विंडोज़ या मैक या लिनक्स। तो ऑपरेटिंग सिस्टम के लेवल पे जब भी कुछ होता है तो उसका ना एक इवेंट इमिट होता है, सही है। इमिट होना एक, एक टर्म है इसके लिए, यानी इमिट होने का मतलब है कि जैसे अगर कोई पटाखा फटता है तो उसका साउंड इमिट होता है, हम तक पहुंचता है वो, ठीक है। ये कंप्यूटर की टर्म है इमिट होना। तो वो इवेंट इमिट होता है, या इवेंट आप कह लें जनरेट होता है। अच्छा, वो इवेंट जो है, अच्छा वो कौन सा इवेंट होगा? मिसाल के तौर पे माउस का क्लिक इज एन इवेंट। मैं अपनी स्क्रीन पे यहाँ पे आता हूँ, ये मेरा माउस मूव कर रहा है। अच्छा, ये मैंने एक टिक क्लिक किया है। अब ये जो क्लिक हुआ है ना, हुआ है कुछ भी नहीं इससे, इस क्लिक के अगेंस्ट हुआ कुछ भी नहीं है, लेकिन ये जो इवेंट हुआ है ना, ये क्योंकि माउस और कीबोर्ड वगैरह ये ऑपरेटिंग सिस्टम से डायरेक्ट बात कर रहा होता है, ठीक है ना। ये माउस वगैरह ये चीज़ें जब ये क्लिक होता है तो ऑपरेटिंग सिस्टम को पता चलता है, क्योंकि देखें कंप्यूटर की जो आर्किटेक्चर है, जो कंप्यूटर का, कि कंप्यूटर बना हुआ किस तरह है, वो क्या है कि सबसे पहले हार्डवेयर है। हार्डवेयर का मतलब है कि वो रैम, प्रोसेसर वगैरह और ये सब आपस में कनेक्टेड हैं, साथ में वो कीबोर्ड, माउस वाउस भी लगा हुआ है। On the top of this hardware operating system है, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम हमारी मर्जी का हो सकता है कोई भी, विंडोज़, लिनक्स, मैक, तीन फेमस हैं और भी बहुत सारे हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर जो है सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होते हैं, ठीक है, जैसे कि V L C player, Google Chrome, Foxit reader, Acrobat reader, ठीक है, ये जो सारे सॉफ्टवेयर हम इस्तेमाल करते हैं ये इसके टॉप पे होते हैं। अच्छा, तो अब इवेंट जो जनरेट होगा हार्डवेयर से भी हो सकता है इवेंट जनरेट, और इटसेल्फ ऑपरेटिंग सिस्टम के सॉफ्टवेयर से भी हो सकता है। ऑपरेटिंग सिस्टम के लेवल पे ये जनरेट होता है। अच्छा, तो माउस का जो क्लिक है वो कहाँ से प्रोपगेट होना शुरू होगा? हार्डवेयर लेवल पे ये हुआ है, क्लिक दबाया किसी ने, ऑपरेटिंग सिस्टम तक वो पहुंचेगी बात। ऑपरेटिंग सिस्टम असल में रिस्पॉन्सिबल होता है इस इवेंट को जनरेट करवाने का। अच्छा, और जितने भी सॉफ्टवेयर इस वक्त ऑपरेटिंग सिस्टम में चल रहे हैं उन सब तक ये इवेंट पहुंचता है, सही है। अच्छा, अब क्लिक के अलावा कौन सा इवेंट होता है भाई? माउस में, माउस में देखें कितने इवेंट होते हैं। जैसे माउस को मैंने ये हल्का सा मूव किया ना, तो जब ये एक पिक्सल इधर हुआ ना माउस, तो एक इवेंट जनरेट हुआ। इसका मतलब है अगर मैंने 10 पिक्सल इधर किया तो 10 इवेंट जनरेट हुए हैं, सही है। अगर मैं ऊपर करूंगा 10 पिक्सल माउस को तो 10 इवेंट जनरेट हो जाएंगे, ठीक है। नॉर्मल वाला जो क्लिक है वो करूंगा तो अलग एक इवेंट है। ड-, दो फिंगर से अगर करूंगा मैं ये राइट क्लिक तो ये एक इवेंट जनरेट हुआ, ठीक है। या मैं स्क्रॉल करूंगा, अच्छा इस कुछ चीज़ों पे देखें, कुछ इवेंट पे रिस्पॉन्स कर रहा है ये सॉफ्टवेयर और कुछ चीज़ों पे नहीं कर रहा। जैसे कि राइट क्लिक पे ये इसमें एक मेन्यू खुल जाता है। अच्छा, सिंगल क्लिक से कुछ भी नहीं होता जो नॉर्मल वाला क्लिक है। अच्छा, स्क्रॉल करता हूँ तो ये साथ साथ रिस्पॉन्स करता है और ये स्क्रॉल होता है। तो स्क्रॉल अप, अगर मैं एक पिक्सल स्क्रॉल अप करूंगा तो एक इवेंट जनरेट होगा उसका, एक पिक्सल स्क्रॉल डाउन करूंगा तो एक इवेंट जनरेट होगा। हाँ
कीबोर्ड को क्लिक करना सब कुछ।
हाँ, अच्छा, तो ये माउस का हमने देखा। अच्छा, माउस में और भी बहुत सारे इवेंट होते हैं, तो अब वो देखेंगे आप माउस के इवेंट की डॉक्यूमेंटेशन, तो आपको वो सारा बहुत लंबी एक लिस्ट है। कीबोर्ड के अंदर कोई भी बटन आप प्रेस करते हैं तो, अ, कीबोर्ड का बटन जब प्रेस करते हैं तो उसमें 4 इवेंट जनरेट होते हैं, ठीक है। एक जब आप की डाउन करते हैं एक जब आप की अप करते हैं तो दो इवेंट हो गई है, यानी आप बटन दबा के छोड़ते हैं ना तो एक की डाउन पे एक की अप पे, और ये होने के बाद एक होता है की प्रेस कि जी की प्रेस हो गया, एक और चौथा भी एक इवेंट होता है मेरे जहन से निकल रहा है। तो हर बटन के क्लिक प्रेस पे चार इवेंट जनरेट होते हैं, ठीक है। पावर का बटन प्रेस होगा उसका भी एक इवेंट होता है, ईच एंड एवरीथिंग, ठीक है। माउस का ये कीबोर्ड का मैं इसका फ्लैप बंद करूंगा लैपटॉप का या फ्लैप खोलूंगा तो उसका भी इवेंट होता है, ठीक है। ये सब इवेंट ऑपरेटिंग सिस्टम को मिल रहे होते हैं, ये सब इवेंट ऑपरेटिंग सिस्टम लेवल पे ये कहानी सारी चल रही है। हार्डवेयर हो सकता है इवेंट हार्डवेयर से आ रहा हो, हो सकता है इवेंट सॉफ्टवेयर के अंदर ही अंदर हो गई, ठीक है। मे बी कहीं से नोटिफिकेशन आए, सही है, इंटरनेट कनेक्ट हो गया या डिस्कनेक्ट हो गया तो वो भी एक इवेंट होता है, ठीक है। ये ईच एंड एवरीथिंग, मतलब मैंने हेडफोन कनेक्ट किया, मैंने चार्जिंग की केबल कनेक्ट की, कुछ भी इसमें कनेक्ट डिस्कनेक्ट हुआ वो भी एक इवेंट है, ठीक है। और वो कनेक्ट होने पे एक नहीं तीन चार इवेंट मिलते हैं आमतौर पे कि जी कनेक्टेड या डिस्कनेक्टेड पे, जैसे की प्रेस पे तीन है, इसी तरह माउस के क्लिक के ऊपर भी तीन इवेंट होते हैं। एक होता है माउस डाउन, माउस अप और माउस क्लिक, तीन इवेंट होते हैं कि जी आप माउस को आमतौर पे आप ये देखेंगे कि जैसे ये एक सॉफ्टवेयर खुला हुआ है मेरे पास, अब ये मैं क्लोज के बटन पर गया और मैं दबाऊंगा ना, जब ये मैंने क्लिक कर किया करके पकड़ा हुआ है इसको, क्लिक छोड़ा नहीं है मैंने, क्लिक छोड़ूंगा तो ये बंद होगा, सही है। तो ये दोबारा मैं करता हूँ, ये क्लिक किया हुआ है मैंने, अभी बंद नहीं हो रही है, छोड़ूंगा तो बंद हो गई है। तो आ, मतलब काम आपको जो कराना है वो माउस डाउन पे कराना है, माउस अप पे कराना है या माउस क्लिक पे कराना है, कि आपको नहीं पता, वो ऑपरेटिंग सिस्टम देखेगा जी माउस क्लिक पूरा हो जाए जब तो जब कराना है। तो आपने देखा कि कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम में, ठीक है, जब भी हम बात करें ना कंप्यूटर, तो इसका मतलब है हम ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर रहे हैं। कंप्यूटर का हार्डवेयर तो इटसेल्फ कोई चीज़ नहीं है ना, मतलब हमारे इस केस में चीज़ है लेकिन हार्डवेयर मैटर नहीं करता, विंडोज़ किसी पे भी चल रहा हो तो उस पर ये सेम चीज़ हो रही होगी, ठीक है। तो हम कंप्यूटर की जो अगर हम बात कर रहे हैं तो हम असल में कंप्यूटर के ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर रहे होते हैं। अच्छा, ये सारा का सारा इवेंट जो है, जो हार्डवेयर जनरेटेड या ऑपरेटिंग सिस्टम का अपना जनरेटेड इवेंट, ये अकर हो रहे हैं सारे इसमें। अच्छा, अब ये क्या होता है जब इवेंट अकर होता है तो इस इवेंट की आवाज़ पूरे ऑपरेटिंग सिस्टम तक जाती है और ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर चलने वाले जितने सॉफ्टवेयर हैं सब तक जाती है, सही है ये आवाज़। अच्छा, अब ऑपरेटिंग सिस्टम चाहे तो किसी इवेंट को रोक भी सकता है कि जी फला, जैसे मिसाल के तौर पे कोई पावर बटन का जो इवेंट है, maybe I am not sure कि वो हर सॉफ्टवेयर तक पहुंचता है या नहीं। जैसे फ्लैप मैं डाउन करूंगा, इसका फ्लैप बंद करूंगा तो उसका event I am not sure कि तमाम सॉफ्टवेयर तक पहुंचता है या नहीं पहुंचता, लेकिन ज़्यादातर चीज़ों का इवेंट जो वो तमाम सॉफ्टवेयर तक पहुंचता है, सिवाय शायद एक आध को छोड़ के। अच्छा, अब क्या होता है जी कि वो सॉफ्टवेयर तक वो जब इवेंट पहुंचता है, वो सॉफ्टवेयर गूगल क्रोम हो सकता है, वो सॉफ्टवेयर हमारा ये जैसे ये मेरे पास फॉक्सिट रीडर खुला हुआ है, इस तक पहुंचता है, तो वो सॉफ्टवेयर क्या होता है, लिसनर लगा के बैठा हुआ होता है। वो सॉफ्टवेयर लिसनर लगा के बैठा हुआ होता है।
अच्छा, इवेंट में क्या क्या चीज़ मिलती है? मिसाल के तौर पर मैंने माउस का क्लिक दबाया तो जो इवेंट इमिट हुआ है, इवेंट जनरेट हुआ है, वो इवेंट का एक ऑब्जेक्ट होता है पूरा जो मुझे रिसीव होता है, ठीक है। अच्छा, उस इवेंट के ऑब्जेक्ट में क्या क्या बातें होती हैं? उस इवेंट में ये बातें होती हैं कि जी स्क्रीन पे उस वक्त कौन सा सॉफ्टवेयर फोकस में था जब क्लिक हुआ तो, ठीक है। तो आमतौर पे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के अंदर ऐसा सेटअप हुआ हुआ होता है या उन सॉफ्टवेयर्स के अंदर ऐसी सेटिंग हुई भी होती है कि वो वाला सॉफ्टवेयर जब फोकस में होता है ना तो वही उसको इवेंट रिसीव होता है, सारे इवेंट रिसीव नहीं होते। हाउएवर सारे इवेंट रिसीव करना चाहें तो हम कर भी सकते हैं, ठीक है, लेकिन आमतौर पे ऐसा नहीं होता। आमतौर पे क्या होता है, जो सॉफ्टवेयर फोकस में होता है ना उसको वही वाले इवेंट मिल रहे होते हैं, अदरवाइज तो इतने सारे इवेंट हैं, हर वक्त जनरेट हो रहे हैं, हर वक्त इमिट चल रहा है वो सारा कुछ, है ना। प्रोसेसर जब एक दफ़ा नीचे आता है ऊपर जाता है तो भी वो इवेंट होता है, वो भी इवेंट हमें रिसीव होता है। जब मेमोरी के अंदर एक बाइट किसी सॉफ्टवेयर को मिलता है तो वो भी इवेंट हम पकड़ सकते हैं, लेकिन हम उतनी ज़्यादा चीज़ें हमें चाहिए नहीं होती। वेल, तो अब हमने यहाँ तक क्या देख लिया कि जी इवेंट कंप्यूटर में होने वाले जितने भी काम हैं वो सारे के सारे इवेंट हैं, और वो इवेंट हमें रिसीव होता है, और वो इवेंट रिसीव होता है हमें तो एक ऑब्जेक्ट की सूरत में होता है। जो आ, बात हो रही है जेसन ऑब्जेक्ट की, javascript का जो ऑब्जेक्ट हमने पढ़ा था कुछ टाइम पहले, तो उसकी बात हो रही है। उस ऑब्जेक्ट में क्या क्या बात होती है कि जी किस सॉफ्टवेयर का ये इवेंट है, ठीक है। अगर वो इवेंट का एक नाम होता है, जैसे माउस अप माउस डाउन, ये एक नाम होता है, ये फिक्स नाम होता है, आ, ये स्टैंडर्ड इन्होंने सेट किया हुआ है कि जी किस नाम से मिलेगा, माउस का क्लिक किस नाम से मिलेगा आपको। तो आप क्या करते हैं, पहले लिसनर लगाते हैं आप, जब तक आप लिसनर नहीं लगाते आपको वो मिलता नहीं है, ठीक है। पहले लिसनर लगाते हैं कि जी जब भी ये फला इवेंट हो तो मुझे ये देना ऑब्जेक्ट, ठीक है, अदरवाइज आपको आवाज़ नहीं आएगी। अच्छा, आप इसको ऐसे समझें कि यहाँ पे आप बैठे हुए हैं, आपने एक लिसनर लगाया हुआ है कि अच्छा जी यहाँ पे जब पीछे पटाखा फटे ना तो मुझे सिर्फ आवाज़ आए, अदरवाइज मिसाल के तौर पे अगर मैंने ये लिसनर नहीं लगाया हुआ तो आप समझें कि आपके कान बह रहे हैं, आप बाहर पटाखे फटते रहे आपको आवाज़ नहीं आएगी, ठीक है। मतलब रियल लाइफ में भी ऐसा होता तो क्या ही बात होती। <laughs> तो मैं फिर ये लिसनर लगाता, मैं ये लिसनर लगाता कि ये स्टूडेंट जितने बैठे हुए हैं ना इनमें से अगर कोई बोले तो वो मुझे आवाज़ आए, बाकी पीछे ट्रैफिक का जो शोर आता है वो ना आए, है ना। तो मैं सिर्फ लिसनर लगाता तुम लोगों की बातों का, तो मुझे फिर बाहर की कोई आवाज़, कोई इवेंट जो बाहर हो रहा है ना, गाड़ी गुजर रही है, हॉर्न बज रहा है, कुछ लड़ाई हो रही है बाहर, एक्सीडेंट हो रहा है, उन चीज़ों का मुझे इवेंट रिसीव नहीं होता फिर। लेकिन अनफॉर्चुनेटली रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता, लेकिन कंप्यूटर में ऐसा हो सकता है। कंप्यूटर में बाय डिफॉल्ट किसी भी इवेंट पे लिसनर लगा हुआ नहीं होता है, ठीक है। बाय डिफॉल्ट जब आप एक javascript का सॉफ्टवेयर तैयार करते हैं या कोई भी सॉफ्टवेयर आप जब तैयार कर रहे होते हैं, प्रोग्राम लिख रहे होते हैं, बाय डिफॉल्ट उसमें कोई भी लिसनर लगा हुआ नहीं होता है। आपको लिसनर लगाना पड़ता है कि जी अच्छा ये वाला काम जब हो ना इस, अच्छा उसके लिए आपको ये भी पता होना चाहिए कि इवेंट कौन कौन से होते हैं। वो डॉक्यूमेंट के अंदर एक बहुत लंबी लिस्ट बनी हुई है कि जी ये ये इवेंट होते हैं, हम अभी उसको इस्तेमाल भी करेंगे उनमें से बहुत सारे को, तो आपको पता चल जाएगा। वेल, तो हमें programming लैंग्वेज के अंदर क्या चाहिए होता है कि जी फला इवेंट हो तो मुझे आप बताओ, ठीक है। अच्छा, वो जब इवेंट होता है फिर तो हमें वो ऑब्जेक्ट मिलता है पूरा। उस ऑब्जेक्ट के अंदर जिस चीज़, मिसाल के तौर पर क्लिक का, मैंने कहा कि जी ऑन क्लिक पे मुझे कराना है काम, जैसे हम जो फॉर्म के अंदर करते हैं ना, ऑन क्लिक पे ये फंक्शन चला देना, तो हम उसको ये कहते हैं कि जब जब भी क्लिक हो इस बटन पे तो ये फंक्शन चलाना। अच्छा, ज़रूरी नहीं है मैं फंक्शन चलाऊं, मैं कुछ और भी कर सकता हूँ। मैं ये कर सकता हूँ कि जी जो इवेंट मुझे रिसीव हुआ उस इवेंट को मैं एज इट इज प्रिंट करवा दूँ और कुछ भी ना करूँ, ये भी कर सकता हूँ मैं। लेकिन आमतौर पर हम क्या करते हैं, हम कहते हैं कि यार क्लिक हो ना, जब एक बटन बना हुआ है उस बटन पे हम लिसनर लगाते हैं कि जी इस बटन पे जब क्लिक हो तो मुझे जो है ना आपने क्या करना है, वो इवेंट मुझे देना है आपने, और उस इवेंट के मिलने पे मैं किसी भी किस्म का काम करवाना चाहूँ अगर तो मैं वो करवा सकता हूँ, ठीक है। अच्छा, तो ये प्रोग्राम को लिखने का एक अंदाज है। Event driven programming पैराडियम बड़ा फेमस है। अच्छा, जितनी भी आजकल programming लैंग्वेजेस हैं तकरीबन तमाम की तमाम लैंग्वेज क्या हैं, मल्टी पैराडियम लैंग्वेज हैं। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है और ये जहन में रखने वाली बात है। अच्छा, अब आप इसको गौर से सोचें ना, यहाँ पे पैराडियम भी हमें क्लियर रखना है साथ साथ कि एट अ टाइम जब हम javascript का कोड लिख रहे होते हैं तो फंक्शनल programming तो उसमें इस्तेमाल हो रही है, साथ साथ इवेंट ड्रिवन programming भी चल रही होती है, क्योंकि ऑन क्लिक मतलब बटन के क्लिक पे तो मुझे कराना है ना कोई काम, बटन के क्लिक पे कोई काम जब मैं कराता हूँ तो वो असल में इवेंट ड्रिवन में हम आ जाते हैं, ठीक है। अच्छा, तो कभी भी ऐसा नहीं होगा कि जी कोई सॉफ्टवेयर मैं बना रहा हूँ और वो सॉफ्टवेयर प्योरली फंक्शनल programming पे बेस कर रहा हो, ऐसा नहीं होगा, सही है। उसमें इवेंट वाली चीज़ें रहेंगी साथ साथ। अच्छा, और उसमें अगर कुछ पार्ट हो सकता है उसका ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड वाले चीज़ को फॉलो कर रहा हो, एग्जैक्टली इसी तरह कि जैसे हम एक रियल लाइफ में घर बना रहे हैं तो हमने कहा जी अच्छा जो वॉशरूम और जो किचन और रेस्ट रूम है वो हमने कंक्रीट का बना दिया, बाकी का घर हमने वुडन स्ट्रक्चर बना दिया, ठीक है। अब मतलब जो पुराने ज़माने में घर बनते थे, I am not sure why, but उनमें मैंने अक्सर घरों में नोट किया है कि वॉशरूम किचन जो है ना वो आरसीसी कंक्रीट का बना हुआ होता था, बाकी रूम जो है वो ब्लॉक के बने हुए होते थे। अब I am not sure कि सिर्फ ये मैंने ऑब्जर्व किया है, लेकिन समहाउ ये था, मैंने बहुत सारे घरों में देखा है जो पुराने बने हुए हैं, आज से चालीस पचास साल पुराने बने हुए, तो उसमें किचन वॉशरूम जो है ना वो कंक्रीट का स्ट्रक्चर होता था, आरसीसी की छत वाला, उस पर क्योंकि टैंक होता था, उस पर पानी का टैंक बना होता था, और बाकी के जो रूम होते थे उस पर टीन की छत होती थी। तो हम ये कर सकते हैं बिल्कुल कि हम घर का कुछ पार्ट वुडन स्ट्रक्चर पे कर दें, कुछ पार्ट कंक्रीट पे कर दें, और मुर्गी के लिए भी घर बनाते हैं लोग, मुर्गी का घर जो हम वो स्टील का स्ट्रक्चर कर दें। तो वैसे ये रियल लाइफ में ऐसा होना बहुत रेयर है, आमतौर पे एक ही स्ट्रक्चर होता है। जैसे ये बिल्डिंग हम इसमें ये पूरा का पूरा कंक्रीट का स्ट्रक्चर है, ये जो लकड़ी है ये जस्ट खूबसूरती के लिए, ये जो वुडन आपको दिख रही है ना दीवारें, ये असल में जस्ट इस पर एक लेयर लगी हुई है जो कि सिर्फ खूबसूरती के लिए, इस पर कुछ बेस नहीं कर रही है, इस पर कोई वजन नहीं है, ये जस्ट ऐसे लगा हुआ है यूँ टाइलों की तरह, ये बाहर भी आ जाता है। तो, अ, सॉफ्टवेयर के अंदर जाहिर है वो रियल वर्ल्ड नहीं है। जैसे हमने देखा कि जी रियल वर्ल्ड में हम इवेंट को बंद नहीं कर सकते, अब तो इस तरह जो है ना क्या कहते हैं रियल वर्ल्ड में जो बहुत सारी चीज़ें नहीं होती हैं वो सॉफ्टवेयर में वो चीज़ें हो रही होती हैं। तो सॉफ्टवेयर में क्या होता है कि एक ही सॉफ्टवेयर आपका बैक वक्त उसमें कुछ हिस्सा फंक्शनल programming चल रहा होगा, कुछ हिस्सा उसमें इवेंट ड्रिवन चल रहा होगा, और कुछ हिस्सा उसके अंदर हो सकता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड भी हो, जो हम लेटर अभी कवर करेंगे इसमें, जहाँ पे ये इन्होंने जनरेटर फंक्शन वगैरह का जिक्र किया हुआ है, सॉरी जनरेटर कह रहा हूँ मैं, कंस्ट्रक्टर फंक्शन वगैरह का जिक्र किया हुआ है इस बुक में आगे। तो वहाँ पे हम थोड़ा सा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड को भी डिस्कस करेंगे, class का कीवर्ड ऐड हुआ है वो हम डिस्कस करेंगे। अच्छा, तो हमने इस पॉइंट पे क्या क्या बातें समझ ली। नंबर एक, हमने ये डिस्कस कर लिया है कि जी इवेंट होता क्या है और इवेंट कब और कैसे अकर होता है और उसका पूरा प्रोसेस कि जी इवेंट अकर होता है, मुझे मिलता है, मैं उसके अगेंस्ट कुछ काम करवाता हूँ। ये बात इतनी समझ आ गई, इसमें किसी का कोई सवाल? अब हमने ये डिस्कस करना है कि जी why event driven, event driven ही क्यों? कोई अपना ओपिनियन देना चाहेगा इस बारे में कि जी इवेंट ड्रिवन क्यों programming बनाई गई?
नहीं होगा कोई प्रोग्राम अगर कोई इवेंट को यूज ना करे कोई सॉफ्टवेयर को बनाते वक्त तो हम पूरा प्रोग्राम डेवलप नहीं कर सकते।
हाँ जी, और कोई?
तो सकता है कि एक साथ एक साथ चीज़ों करते हैं किया जाए तो फिर इसको स्मॉल पार्ट को तोड़ा गया कि अगर मैं अगर कहूँ कि एक क्लिक में सारे बत्ती जल जाए तो मुझे मुमकिन नहीं है ना।
हाँ, एक क्लिक पे सारी बत्ती जल जाए तो ये मुमकिन नहीं है।
सारे बत्तियाँ एक वो है ना सर कि मुझे ज़रूरत है दो बत्तियों की है, जला मैंने बीस बत्तियाँ दी है, तो इसीलिए सर
यार तुम लोग अभी तक आ रहे हो, तुम कहाँ से आए हो अभी? अभी आए हो तुम class में? यार टाइम तो देखो तुम class का यार, सारी बातें तो हो गई हैं, सारी बातें तो हो गई जो होनी थी class में। चलो खैर बैठ जाओ यार। हाँ तुम क्या कह रहे थे, कंप्लीट करो।
अभी यहाँ पे बीस बत्तियाँ लगी हुई हैं, सही है। तो अब मैं ये तो नहीं कर सकता कि एक क्लिक में मैं बीसों बत्तियों को जला दूँ, मुझे ज़रूरत सिर्फ एक बत्ती की है, बैठ नीचे काम करना है। तो इसीलिए सर छोटे छोटे चीज़ों को मैनेज करने के लिए कि इस वक्त सिर्फ यही काम हो, तो इसलिए इवेंट बनाया गया सर मेरा।
सही, हाँ भाई, और किसी का ओपिनियन
कंट्रोल सॉफ्टवेयर
नहीं? कंट्रोल तो और भी तरीके, मिसाल के तौर पे ये भी तो हो सकता था ना कि मैं माउस का, माउस से मैं कनेक्ट कर जाऊँ और माउस का जब भी बटन क्लिक हो तो मुझे वो मिले वहाँ पे।
ये भी
हाँ
मतलब इवेंट के ऊपर जो है कंट्रोल करा जाता है किस तरीके से इवेंट के ऊपर क्या करवाना है, किस तरीके से करवाना है।
सर ओनली रिक्वायरमेंट जो कह रहा है कि इतना ही काम करना है मतलब के लिए।
यूजर सर यूजर इंटरफेस के यूजर के लिए सर ताकि वो काम कर सके। कोई बटन बनाते ताकि यूजर कुछ कर सके
अच्छा, इस पॉइंट पे ना मैं एक बात कहना चाहूँगा कि मुझे दो चार जो तुम लोगों ने जवाब दिए हैं उससे मुझे ये फील हुआ है कि मैंने क्योंकि इवेंट बता दिया है ना, तो अब वो आप आउट ऑफ द बॉक्स सोच ही नहीं पा रहे कि जी इवेंट के अलावा क्या तरीका हो सकता था, है ना। शायद ये इस तरह का हुआ है कि जी इवेंट के अलावा और क्या पॉसिबल तरीका हो सकता था। मैं- असल मेरा सवाल ये है
यार ऑन क्लिक इवेंट
कि वो तो ऑन क्लिक तो इवेंट ही है ना, कि जी क्लिक होता है तो वो इवेंट अकर होता है, वो मुझे मिलता है। तो असल मेरा क्वेश्चन ये है कि क्या क्या इवेंट के अलावा कोई और भी तरीका हो सकता था पॉसिबल? अगर हो सकता था तो वो क्या तरीका होता, ये मेरा सवाल। और और programming में, programming नहीं, इन जनरल साइंस के अंदर, computer science के अंदर इन जनरल, ये जो प्रैक्टिस है ना आपकी कि you learn, you unlearn and you relearn, क्योंकि चीज़ें बड़ी तेज़ी से चेंज हो रही हैं। तो वंस यू लर्न समथिंग, तो सिर्फ सीखना इसमें काफ़ी नहीं है, इसमें अनलर्न करना भी आपको आना चाहिए कि जी कोई सीखी हुई चीज़ को भूलना कैसे है। ये अजीब बात होगी थोड़ी शायद आप लोगों के लिए, लेकिन ये आप अभी से इस चीज़ को समझना शुरू करें कि जी कोई चीज़ सिर्फ सीखना काफ़ी नहीं है, उसको अनलर्न भी करना होता है, उसको भूलना भी पड़ता है समटाइम। नई टेक्नोलॉजी आ जाती है, नया फ्रेमवर्क आ जाता है, नई programming लैंग्वेज भी आ सकती है, ठीक है, तो उसको अनलर्न करना होता है पुराना जो सीखा हुआ है।
नेचुरली
नहीं है नेचुरल। नेचुरल हो, नेचुरल होता ना तो फिर वो शायर नहीं कहता कि भूल जाने का हुनर मुझको भी सिखाते जाओ। भूल जाना एक हुनर है भाई।
पहले की लैंग्वेज में भी चलता आ रहा है। मैंने सुना है कंप्यूटर सीखता है तो पहले की लैंग्वेज
नहीं, मेरा सवाल ये, वो तो चलता हुआ तो आ रहा है, मेरा सवाल ये है कि इवेंट के ये जो माउस में क्लिक होता है और माउस का क्लिक मुझे रिसीव होता है, उसके अगेंस्ट में कोई काम करवाता हूँ, ये इवेंट एक बन रहा बना हुआ है, इवेंट के अलावा क्या ऑप्शन हो सकता था और?
देखा है कि फॉर्म पे ही चल रहा होता है कि क्लिक चल रही है या फॉर्म इसके अलावा भी
सर ये तो शायद दिमाग में
और इवेंट के बगैर तो हम सर फॉर्म सबमिट नहीं कर।
हाँ भाई,
मुझे बाय डिफ़ॉल्ट के
हाँ
बटन के ऊपर बाय डिफ़ॉल्ट क्या वो
बटन के ऊपर बाय डिफॉल्ट होता है ना। नहीं नहीं देखो अभी देखो javascript को अभी अभी छोड़ दो थोड़ी देर के लिए। मैं असल में मैं ये चाहता हूँ कि class हो टू वे। अब तुम लोग स्टडी करके पहले से आओगे ना तो यार ये अभी तुम लोगों को लग रहा होगा कि यार अभी क्या जवाब होगा इसका, लेकिन जब जिस बंदे ने स्टडी किया हुआ होता है ना, इवेंट आपको पता होगा ना, अगर इवेंट पता होगा तो ओपिनियन दे पाओगे। अच्छा ये अभी देखो ज़रूरी नहीं है कि जो आप बात कर रहे हो वो सही हो या गलत हो, मैं जस्ट ओपिनियन मांग रहा हूँ, दिमाग खोल रहा हूँ तुम लोगों का, सोचना सिखा रहा हूँ कि जी इसके अलावा क्या ऑप्शन हो सकता था। मे बी आप में से कोई इससे बेटर ऑप्शन बना दे <laughs> तो विंडोज़ के अगले वर्जन में फिर हम वो वाला करें मे बी। तो ये मैं सोचना सिखा रहा हूँ कि जी क्या इसके अलावा भी कोई ऑप्शन हो सकता था। वेल चले मैं अपना ओपिनियन देता हूँ, मेरा भी ओपिनियन ही है, ज़रूरी नहीं है कि सही हो। मुझे ऐसा लगता है कि ये Event Driven का जो सबसे बड़ा बेनिफिट है ना, ये चलता है पब सब की अप्रोच पे कि जी एक जगह से चीज़ पब्लिश होती है, लोगों ने सब्सक्राइब किया होता है, उसको वो मिल जाता है, है ना, पब सब के अप्रोच पे चलता है ये। अच्छा जो जैसे जो रियल लाइफ का मैंने इवेंट आपसे जिक्र किया कि जी रियल लाइफ में कोई आवाज़, कोई धमाका होता है, मुझ तक आवाज़ पहुंचती है, मैं कंफर्म करता हूँ कि जी ये हो गया है, है ना। मि-, मिसाल के तौर पे मैंने गली के कोने पे कोई बंदा खड़ा किया हुआ है और मैं उसको बोलता हूँ कि जी मुझे सिग्नल देना आप, तो वो सीटी मारता है, मुझ तक आवाज़ पहुँचती है, मुझे पता चल जाता है, तो वो इवेंट है। अच्छा लेकिन वो सिर्फ इवेंट मुझे नहीं आ रहा, वो इवेंट आसपास के तमाम लोगों तक पहुंच रहा है। वो भाई सीटी मारेगा सबको दिखेगा ना, सबको सुनाई देगा, या फ्लेयर मार रहा है वो, अगर जो मिलिट्री में ये यूज़ करते हैं कि जी वो भेजा कहीं पे जी ट्रूप्स गए, अब वहां से वो फ्लेयर मारते हैं अलग अलग कलर्स की, उसका अलग अलग मतलब होता है। तो, अ, वो लेकिन जस्ट मुझे नहीं दिख रहा वो, वो बाकी लोगों को भी दिख रहा है। तो ये जो अप्रोच होती है ना, इसको कहते हैं publish subscribe approach, pub sub approach, कि एक जगह से चीज़ पब्लिश होती है सब तक पहुंच जाए। जैसे अखबार होता है, अखबार जो पब सब अप्रोच है कि वो पब्लिशर होता है, वो पब्लिश करता है, सब जगह पहुंच जाते हैं, सब जगह पहुंच जाती है चीज़ वो। इसके अलावा जो अप्रोच होती है वो क्या होती है कि जी वन टू वन कम्युनिकेशन करूँ मैं। वन टू वन कम्युनिकेशन मतलब मैं किसी को ख़त भेज रहा हूँ, एक तो मैंने सीटी बजा के या फ्लेयर चला के बत, तो सबको पता चल गया, बट मैं एक अप्रोच ये है कि मैं ख़त भेजूँ पर्सनल किसी बंदे को, वो सिर्फ उस तक ही पहुंचेगा ना, वो तो किसी और तक नहीं पहुंचेगा, वो किसी और तक नहीं पहुंचेगा। अब आप इमेजिन करें कि मेरे बंदे फैले में, एक हम बैटल फील्ड की हम अगर मिसाल लेते हैं अगेन, क्योंकि बात वो निकल आई है कि जी मेरे ट्रूप्स के बंदे ना फैले हुए हैं सब जगह। अब मैं, मैंने सिग्नल सेट किया हुआ है सीटी पे कि जी मैंने ऐसे ऐसे सीटी बजाऊंगा तो आपको समझ जाना है कि इसका ये मतलब है।
अब मैं खड़ा हूँ सेंटर में, हाई ग्राउंड पे खड़ा हुआ हूँ मैं, और शायद मे बी वो, वो वॉच वाले इस तरह करते हैं ना, मूवीज़ में दिखाते हैं वो पुराने ज़माने के जंगल में, तो एक बंदा उन्होंने टॉप पे बिठाया था वॉच पे कि जब बंदे आए ना तो उधर से वो आवाज़ मारता है। वो फरी रोड में है ना, मैड मैक्स फरी रोड जो है उसके अंदर वो वॉच वाला एक बंदा ऊपर वो बैठा होता है, तो वेल तो वहाँ से जब बैटल टैंकर आ रहे होते हैं तो वो ऊपर से ही आवाज़ें मारता है फिर। <laughs> तो अब ये मेरे भाई बंदे फैले में 200 300 400 बंदे हैं मेरे पास, उन सबको मैंने ये सिग्नल देना है। तो मैं क्या करूंगा, मैं एक ही दफ़ा सीटी मारूंगा तेज़ आवाज़ में और वो मेरे सारे बंदों तक वो बात पहुंच जाएगी, ठीक है। अच्छा, किसी और को वो समझ नहीं आएगा क्योंकि मैंने क्या सीटी की सेटिंग की है वो तो मुझे ही पता है और मेरे बंदों को पता है। लेकिन एक अप्रोच ये भी हो सकती थी कि मैं एक बंदा रखूं अपने पास और हर एक एक बंदे को जाके पर्सनली बताऊं उसको कि ये हो गया। That is an expensive approach, ये अप्रोच एक्सपेंसिव है, इम्पॉसिबल भी तो है। चलो मैं और आसानी से समझाता हूँ। मिसाल के तौर पे मैंने सब लोगों को बताना है कि यार नमाज का टाइम हो गया, नमाज पढ़ने चले जाओ। ऐसे ही होता है ना डेली यहाँ पे नमाज का टाइम होता है, वो आके बोलते हैं, मैं कहता हूँ जी माइक में कहता हूँ जी सब लोग नमाज पढ़ने चले जाएं, तो आप लोग चले जाते हैं सारे। एक और अप्रोच ये हो सकती है कि मैं आप सब लोगों के पास आ आके आपको बताऊं, हाँ वन टू वन करूँ, तो <laughs> तो फिर जो है ना अगली नमाज का टाइम हो जाएगा। जब तक मैं आपको एक एक करके बताऊंगा सब लोगों को तो अगली नमाज का टाइम हो जाएगा। वेल, तो ये, ये एक अप्रोच हो सकती है, एक और अप्रोच, और ये बहुत सारी जगहों पे ये अप्रोच चलती है। मिसाल के तौर पे व्हाट्सएप के जो मैसेजेस हैं वो वन टू वन चलते हैं, वो, वो नहीं पब्लिश सब्सक्राइब नहीं होता, वो, वो पब्लिश सब्सक्राइब होगा तो फिर तो बड़ा गड़बड़ हो जाएगी, ठीक है। <laughs> कहीं और चलाइए ये। <laughs> इसको याद आ गए मैसेजेस <laughs> कुछ। अच्छा, तो हाँ
तो मीडिया में तो ब्रॉडकास्टिंग होती है ना।
हाँ, जो टीवी, टीवी की जो ट्रांसमिशन होती है, रेडियो की जो ट्रांसमिशन होती है, रेडियो की ट्रांसमिशन आपको पता है कैसे होती है? एक वो, अ, एक सर्टेन फ्रीक, एक स्पीकर होता है खास किस्म का, आपको पता है रेडियो फ्रीक्वेंसी जो होती है वो एक खास किस्म का एक स्पीकर होता है जिससे वो आवाज़ निकल रही होती है, लेकिन वो क्योंकि ह्यूमन एयर से उसकी फ्रीक्वेंसी ऊपर या नीचे होती है तो हमें कानों में नहीं आवाज़ सुनाई देती, बट हमें एक खास किस्म का रिसीवर चाहिए होता है जो उस आवाज़ को सुन के और उसको ट्रांसलेट करके हमारी आवाज़ में सुनाता है, ठीक है। तो वो क्या होता है कि एक जी ऊंची सी जगह पे वो एक लगा देते हैं बड़ा सा स्पीकर और उसमें वो चल रहा होता है ट्रांसमिशन, एक सर्टेन फ्रीक्वेंसी पे वो काम कर रहा होता है। तो वो भी एक्चुअली पब्लिश सब्सक्राइब का ही एक, एक एग्जाम्पल है वो, कि जी एक ऊंची जगह पे मैंने वो पब्लिशर लगा दिया है, अब वो एक बंदा बैठ के उसकी लिसनिंग कर रहा हो या एक हज़ार बंदे लिसनिंग कर रहे हो, फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है, एक ही बात है। अगर एक बंदा लिसनिंग कर रहा होगा तो भी एक ही बात है, अगर एक हज़ार कर रहा होगा तो भी एक ही बात है, ठीक है। लेकिन on other hand streaming server जो होते हैं वो वन टू वन काम करते हैं। स्ट्रीमिंग सर्वर जो होते हैं वो वन टू वन काम करते हैं, क्योंकि रेडियो में तो भाई जो एक यहाँ से ब्रॉडकास्ट हो रहा है वही मिलेगा ना सब लोगों को। ये तो नहीं कोई कर सकता कि जी इस मतलब एफ एम वन ओ वन की एक फ्रीक्वेंसी पे लिसनिंग कर रहा हूँ मैं, मैं ये तो नहीं कर सकता कि जो बंदा बोल के गुजर गया उसको मैं रिवाइंड करूँ। मे बी मैं सेव कर रहा हूँ, वो बात अलग है। स्मार्ट रेडियोज आजकल हैं वो उसको रिकॉर्ड करते रहते हैं तो आप रिवाइंड कर सकते हैं। फॉरवर्ड रिवाइंड का ऑप्शन हालांकि नहीं होता उसके अंदर, वो सेव कर रहा है तो उसको कर ले, वो एक अलग बात है। स्मार्ट रेडियोज आजकल आ गए। तो स्ट्रीमिंग में ऑन अदर एंड क्या होता है, जैसे यूट्यूब है, मैं किसी एक सर्टेन वीडियो पे क्लिक करता हूँ तो वो वीडियो एक रिक्वेस्ट जाती है मेरे नाम की, सर्वर से वो वीडियो रिसीव कर रहा होता है, उठा के ला रहा होता है, ठीक है। इस अप्रोच में क्या होता है कि जितने ज्यादा लोग कनेक्ट होंगे ना सर्वर पे उतना ज्यादा लोड पड़ेगा, इवन दो कि सारे लोग एक ही वीडियो देख रहे हो इसके बावजूद। हाँ, तो यहां से रिक्वेस्ट जाती है सर्वर से, वो बाकायदा चीज डाउनलोड होती है, डाउनलोड होकर इधर आती है, फिर प्ले होती है। तो this is more expensive approach, लेकिन यहाँ पे ये चलती है यही वाली। यूट्यूब की स्ट्रीमिंग में पब सब वाला अप्रोच काम नहीं करेगा, हो ही नहीं सकता वहां पे, ठीक है। तो वेल, हमने ये दो अप्रोच देखी है, जो दो क्लासिक अप्रोच हैं, ये दोनों दोनों की अपनी अपनी जगह होती है। अब आप लोगों को एक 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 जनरल आइडिया हो गया है कि जी कौन सी अप्रोच कहाँ पे लगेगी, वो आपको आइडिया हो गया है दो चार एग्जाम्पल मैंने जो दिए उससे। तो हाँ, अब ये कंप्यूटर में ज़रा इसको समझते हैं कि जी ये तो रियल लाइफ की मैंने एग्जांपल देके आपको समझा दी। कंप्यूटर में किसी मिसाल के तौर पर माउस पे क्लिक हुआ, ठीक है, माउस पे क्लिक हुआ, उसका इवेंट जनरेट हुआ, सब लोगों को इवेंट मिल गया, है ना। एक तो ये हो गया। दूसरी अप्रोच इसमें ये हो सकती थी कि मेरा सॉफ्टवेयर ना माउस के हार्डवेयर से कनेक्ट कर ले, मेरा जो सॉफ्टवेयर है वो माउस के हार्डवेयर से डायरेक्ट कनेक्शन बना ले। होता है ऐसा, बहुत सारे हार्डवेयर से हम डायरेक्ट कनेक्शन बनाते हैं। जरूरी नहीं है कि सारे हार्डवेयर को हम Event Driven से, क्योंकि Event Driven के अलावा फंक्शनल भी तो है ना, फंक्शनल programming से भी तो हो सकता है ना, Event Driven को हटा के भी हो सकता है काम। अच्छा, लेकिन आमतौर पे क्या होता है, ज्यादातर हार्डवेयर, माउस के केस में तो खैर ऐसा नहीं है, लेकिन बहुत सारे और भी हार्डवेयर ऐसे हैं जिसमें क्या होता है कि एक सॉफ्टवेयर जब उसका एक्सेस लेता है ना तो कोई और software at the same time उससे कनेक्ट नहीं हो सकता, वो फिर एक कनेक्ट होगा, बाकी सारे डिस्कनेक्ट करने पड़ेंगे। सही है। तो ये इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इसमें पब सब वाली अप्रोच रखी गई है बाय डिफॉल्ट। कर आप डायरेक्ट भी कनेक्ट कर सकते हैं अगर जो लो लेवल लैंग्वेजेस हैं। javascript में ये पॉसिबल नहीं है डायरेक्ट कनेक्ट करना, लेकिन जैसे ग्राफिक कार्ड है, अब ग्राफिक कार्ड में क्या होता है कि उसमें Event Driven वाला काम नहीं चलता, उसमें डायरेक्ट कनेक्शन होता है कि जी एक अगर गेम आपने खोला है तो वो गेम उसका डायरेक्ट कनेक्शन, उसको क्या वो डायरेक्ट एक्स करके उसका नाम भी ड्राइवर का डायरेक्ट है, डायरेक्ट एक्स, तो उसका डायरेक्ट एक्सेस होता है। ये अभी जो ब्राउज़र में भी बल्कि वो अब आ गया है, उसका ओपन जी एल नाम रखा है इन्होंने, ओपन जी एल 2.0। तो अब क्या होता है कि जी ब्राउज़र में कोई चीज़ चली तो ग्राफिक कार्ड का डायरेक्ट एक्सेस मिलता है उसको। तो वो इसमें ये नहीं होता कि इवेंट ड्रिवन होगा और वो, वो फिर ग्राफिक कार्ड को ऑक्यूपाई कर लेता है एक सर्टेन उसका स्पेस, फिर उसमें कोई और नहीं आ सकता, ठीक है। तो ये हमने देखा कि जी इवेंट ड्रिवन क्या होता है and why event driven, event driven क्यों, ठीक है। अच्छा, अब होता क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर 300 सॉफ्टवेयर चल रहे हैं, ठीक है, और इतने चल रहे होते हैं बाय डिफॉल्ट, क्योंकि आप जाके अगर इसका टास्क मैनेजर ओपन करेंगे ना तो बहुत सारे प्रोसेस ऐसे होते हैं जो ऑपरेटिंग सिस्टम शुरू होने के साथ साथ शुरू हो जाते हैं। आप देखें अभी शुरू में ये टॉप पे ना, ये जो सब, ये जो चल रहा है सब, ये स्टैट्स वगैरह, ये मैंने छोटे छोटे सॉफ्टवेयर हैं जो इंस्टॉल किए हैं। ये टाइम ट्रैकर चल रहा है, ठीक है, ये क्रिस्प करके एक सॉफ्टवेयर है, ये इसमें वीपीएन लगा हुआ है, ये रिकॉर्डिंग का लोगो बना हुआ आ रहा है। अब इतने सारे सॉफ्टवेयर चल रहे हैं, ये सामने ये भी खुला हुआ है, फिर ये पीछे भी कोड एडिटर, गूगल क्रोम वगैरह सब कुछ खुला हुआ है। अब क्या होता है जी कि मेरे पास से अगर एक इवेंट है, एक इवेंट है कि इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो गया, तो वो इवेंट जितने भी चलते हुए सॉफ्टवेयर हैं सबको चाहिए ना वो एट द सेम टाइम। तो उसका ऑपरेटिंग सिस्टम क्योंकि ये चीज़ें देख रहा होता है कि जी इंटरनेट है या गया, क्या हुआ, जैसे ही इंटरनेट डिस्कनेक्ट होगा, ऑपरेटिंग सिस्टम तमाम सॉफ्टवेयर को ना वो एक इमिट होगा, एक आवाज़ जाएगी तमाम सॉफ्टवेयर तक, जिसने लिसनिंग की हुई होगी उसको मिल जाएगा ऑब्जेक्ट, जिसने नहीं की होगी उसको नहीं मिलेगा। तो अब ये वाला अगर काम डायरेक्ट एक्सेस से किया जाए बड़ा मसला हो जाएगा, ठीक है। तो एट द सेम टाइम, अच्छा हर वक्त इवेंट भी बहुत सारे हो रहे होते हैं, वो हमें नहीं मिल रहे क्योंकि हमने कोई लिसनिंग नहीं की हुई उसके ऊपर, तो बहुत सारे इवेंट हो रहे होते हैं हर वक्त कंप्यूटर के अंदर। अच्छा, तो कोई भी इवेंट होता है कंप्यूटर में तो वो एट द सेम टाइम तमाम सॉफ्टवेयर को वो मिल जाए, इस चीज़ के लिए ना इवेंट ड्रिवन programming जो है वो बहुत सही है। लेकिन ज़ाहिर है हर चीज़ में इवेंट ड्रिवन काम नहीं करेगा, जैसे हमने देखा कि जी सम टाइम हमें डायरेक्टली जाके बताना पड़ता है। खैर, तो ये हमने एक ब्रीफ, आप कह लें कि इसको इंट्रोडक्शन लिया इवेंट का कि व्हाट इज इवेंट। अच्छा, अब हम ज़रा ना ये बुक में ना, अब यहाँ से आगे की बात अब बुक में, फिर बुक में कुछ बात हुई हुई है, फिर हम बुक से आगे की थोड़ी सी बात भी करेंगे। तो शुरू करते हैं अब ये बुक वाला टॉपिक।